पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के रिजल्ट आज आ रहे हैं और शुरुआती रुझान में भाजपा उत्तर प्रदेश में सरकार बनाती हुई फिर से नजर आ रही है, यानी कि एक बार फिर से योगी सरकार उत्तर प्रदेश में अब बन सकती है। अगर बात करें तो एनडीए की, तो यूपी में एनडीए करीब 272 सीटों पर आगे चल रहा है, वहीं सपा 120 सीट पर आगे चल रही है। इसके अलावा कांग्रेस के मात्र 4 प्रत्याशी ही बढ़त बनाए हुए हैं। वहीं बसपा की बात करें तो बसपा की हालत और ख़राब है, बसपा मात्र 4 सीटों पर आगे है, वहीं अन्य में 3 सीटों पर अदर्स के जो उम्मीदवार हैं वो आगे चल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं एक बार फिर से उत्तर प्रदेश में योगी सरकार बनती हुई नजर आ रही है। लेकिन अभी हम चर्चा करते हैं उत्तर प्रदेश के चर्चित सीट Kunda की, जहां पर रघुराज प्रताप सिंह चुनाव लड़ते हैं, जिसे लोग Raja Bhaiya कहते हैं। तो क्या हाल है Kunda का? तो Kunda में क्या कुंडी लगेगी? जो विधानसभा चुनाव प्रचार करने गए थे अखिलेश यादव, और उन्होंने कहा था कि Kunda की जनता कुंडी लगा दी थी, जिसके बाद Raja Bhaiya काफ़ी ममक गए थे। लेकिन क्या सपा के जो प्रत्याशी हैं वो Raja Bhaiya को टक्कर दे रहे हैं? तो जी हाँ, Raja Bhaiya बनाम गुलशन यादव की लड़ाई जोरदार यहाँ से चल रही है। हालांकि करीब 5000 से अधिक वोटों से Raja Bhaiya यहाँ पर बढ़त बनाए हुए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं यह गुलशन यादव के लिए अच्छी खबर है, क्योंकि गुलशन यादव भी 18,200 मत लाकर दूसरे नंबर पर बने हुए हैं। तो कहीं ना कहीं गुलशन यादव Raja Bhaiya को कड़ी टक्कर देते हुए नजर आ रहे हैं। आपको मालूम ही होगा कि Kunda से Raja Bhaiya लगातार चुनाव जीतते रहे हैं और वोटों का जो अंतर होता है, जो जीत का अंतर होता है, वो काफ़ी बड़ा होता है। कभी 70,000 से यह चुनाव जीतते हैं तो कभी 1 लाख से चुनाव जीतते हैं। लेकिन इस बार Raja Bhaiya को कड़ी टक्कर मिल रही है गुलशन यादव से। अगर अन्य प्रत्याशियों की बात करें, भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं यहाँ पर सिंधुजा मिश्रा सैनी, इनको मात्र 4,482 मत ही अभी तक मिले हैं। वहीं रघुराज प्रताप सिंह को 23,282 मत मिले हैं और गुलशन यादव समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार हैं, इन्हें 18,228 मत मिले हैं। तो Raja Bhaiya एक बार फिर से Kunda में बढ़त बनाए हुए हैं। तो कहीं ना कहीं अखिलेश यादव के जो प्रत्याशी है गुलशन यादव, वो भी Raja Bhaiya को टक्कर दे रहे हैं। तो देखना होगा कि आगे चलकर यहाँ पर क्या गुलशन यादव Raja Bhaiya को पछाड़ पाएंगे या एक बार फिर से Raja Bhaiya अपना रिकॉर्ड कायम करते हुए Kunda से चुनाव जीतेंगे? लेकिन जीत का अंतर कितना होगा यह देखने वाली बात होगी, क्योंकि Raja Bhaiya लगातार काफ़ी बड़े अंतर से यहाँ से चुनाव जीतते रहे हैं। लेकिन जो अभी उनका बढ़त है वो 5000 वोटों से ही वो बढ़त बनाए हुए हैं। इसके अब बात हम बात करते हैं Gorakhpur शहरी क्षेत्र की, जहां पर खुद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ चुनाव लड़ रहे हैं और वहीं पर Chandrashekhar रावण जो कि खुद की पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं। तो देखना होगा कि Chandrashekhar जो रावण हैं वो कितना टक्कर योगी आदित्यनाथ को दे पा रहे हैं। Gorakhpur से योगी आदित्यनाथ काफ़ी आगे चल रहे हैं, उन्हें 21,221 मत अभी तक मिले हैं। वहीं अगर बात करें Chandrashekhar आज़ाद की कि क्या वो योगी आदित्यनाथ को टक्कर दे पा रहे हैं, अभी तक उनको कितने मत मिले हैं, तो यहाँ पर Chandrashekhar आज़ाद का जमानत जब्त होते हुए नज़र आ रहा है। मात्र उन्हें 1386 मत मिले हुए हैं। वहीं अगर समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार की बात करें तो उन्हें 6,628 मत मिले हैं, लेकिन Chandrashekhar आज़ाद का यहाँ पर जमानत जब्त होते हुए नज़र आ रहा है। जो पिछड़ों की राजनीति करते हैं, दलितों की राजनीति करते हैं, उनके उभरते हुए लीडर माने जाते हैं। ऐसे में Chandrashekhar से यह लोग कयास लगा रहे थे कि योगी आदित्यनाथ को वो टक्कर दे पाएंगे, लेकिन योगी आदित्यनाथ काफ़ी आगे चल रहे हैं। करीब यह 15,000 वोटों से भी अधिक का वो बढ़त बनाए हुए हैं। 22,000 के करीब इन्हें अभी तक मत मिल गया है। वहीं Chandrashekhar आज़ाद की बात करें तो इन्हें मात्र 1386 मत मिले हैं। तो कहीं ना कहीं एक बार फिर से उत्तर प्रदेश में योगी सरकार बनने जा रही है। सपा करीब 120 सीटों पर ही बढ़त बनाई हुई है। तो वहीं अगर हम बात करें भारतीय जनता पार्टी गठबंधन की, एनडीए की बात करें तो उत्तर प्रदेश में 270 से अधिक सीटों पर एनडीए के प्रत्याशी बढ़त बनाए हुए हैं। वहीं योगी आदित्यनाथ बड़े अंतर से आगे चल रहे हैं। तो यूँ कहें कि Gorakhpur जो शहरी क्षेत्र है वहाँ से योगी आदित्यनाथ चुनाव जीतते हुए नज़र आ रहे हैं। वहीं Kunda की बात करें तो Kunda में एक बार फिर से Raja Bhaiya चुनाव जीत सकते हैं। 5000 से अधिक मतों से वो आगे हैं। वहीं जो कि समाजवादी पार्टी के गुलशन यादव हैं वो भी कड़ी टक्कर दे रहे हैं, हालांकि अभी वो 5000 मतों से पीछे चल रहे हैं। बहरहाल अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लें और उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बताइएगा। ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हो तो हमारे पेज को भी लाइक कर लीजिएगा। धन्यवाद।